नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपका हमारी चैनल पारस होंपेथी जोद्प में मैं डूक्टर रामदेल अमोरिया एक होमियोपेथी कंसर्डेंट जो आज आप से चर्चा करूंगा कोन के बारे में दोस्तों कोन क्या है? इसके क्या सिम्टमस होते हैं? यह किस कारण की विज़से बनता है और होमियोपेथीक मेडिसन से बीना सर्जरी के कोन को कैसे ठीक किया जा सकता है? इसे पे ये वीडियो फोकस रहेगा दोस्तों गर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं या अभी तक आप ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जुरू करें और इसके बैल बटन को जुरू दबाएं जिसे जो हमारे नई वीडियो आ रहे हैं उनका नोटिफिकेशन आपको कूंसता रहे हैं चलिए दोस्तों चर्चा स्टार्ट करते हैं कोन के बारे में कोन का मतलब है आपके प्रेसर पॉइट की जो भी जगह होती है हाथ या पैरों के अंदर जहां पर प्रेसर ज्यादा लगता है प्ठिक्सन ज्यादा होता है या वहां पर ग्रसन ज्यादा होता है उसकी वज़ए से वहां जो एसकिन ड्राई होके डैड होने लग जाती है उ इसमें कई बार pain होने लग जाता है, आपकी चलने फिरने में प्रेसानी होने लग जाती है, या हातों से work करने में problem होती है, तो अपन क्या करते हैं, इसको surgery के लिए, surgeon के पास चले जाते हैं, वहाँ पर surgery करवाई जाती है, लेकिन काफी cases होते हैं, उनके अंदर ये कोण वापिस डवलप हो जाते हैं, तो इसमें ध्यान देने वाली बात है कि homeopathic medicine से बीना किसी surgery के आसानी से इस चीज को ठीक किया जा सकता है, और इसके दुबार अब बनने से भी इसको रोका जा सकता है, तो दोस्तों अब बात करते हैं, कि ये कोण क्यों डवलप होते हैं, यानि कि body की एक defective mechanism होती है, श्रीर को बचाने की pressure से अक्षेस pressure लगता है, उससे बचाने के तहट body एक response create करती है, और उसकी विज़र से ये चीज़े डवलप होना start हो जाती है, अब बात करते हैं कि homeopathic medicines क्या करती है इसमें, दोस्तों homeopathic medicines बीना किसी चीर पाड़ के, बीना किसी कोण कैप के, बीना किसी acid लगाए हुए, कुछ भी आपको local application की जुरुत नहीं परती, बीना किस ये है, internal homeopathic medicines लेने से आसानी से ठीक हो जाता है, वो इस बार-बार बनने से भी रुखता है, दोस्तों बहुत आसान इलाज है homeopathic के अंदर, लेकिन जरूरत होती है symptom similarity की एक अच्छे डोक्टर से promise करके ही, आप कौन के लिए treatment ले तभी आपको इस बीज़ में success मिलती है, इसमें कोई बहुत लंबा treatment नहीं चलता है, कुछ ही मैने या कुछ दिनों के ही treatment से आपका कौन ठीक हो सकता है, इसमें सब-सब बड़ी बात होती है कि आप देखते हैं कि इसको उपर से रफसा नजर आता है, इसको हटा देता है, नुकिली चीज़ से निकाल लेता है, कट करने की कोशिज करते हैं, एसिर से जलाने की कोशिज करते हैं, लेकिन इसकी जो root होती है वो थोड़ी deep होती है, तो यह वापिस दिर दिर अंदर से भाहर के दरफ आ जाता है, अब homeopathic medicine से दोस्तों क्या करते हैं, कि जैसे ही हम treatment start करते हैं, यह जो नीचे से जगाट सोड़ना start करता है, दीरे दीरे जैसे skin के लेर भाहर आती है, वैसे वैसे यह भाहर आता जाता है, और एक time ऐसा आता है कि बिल्कुल आसानी से अलग हो जाता है, और आपका जो घाव है बिल्कुल आसानी से नेचरल तरीके से वही लो जाता है, आपको पदा भी ने जलता वहां किसी तरीके का corn था, अब बात करते हैं कि क्या क्या medicine है ओंपेती के अंदर, दोस्तों सबसे top leading medicine के अंदर आती है antimonium crudum 200, antimonium crudum 200 बहुत ही powerful top leading medicine में आती है दोस्तों इसके लिए, जिसके अंदर large होते है horn, hornet type, यानि कि बिल्कुल ऐसे पतले पतले लंबे-लंबे सीम होते हैं, उस type के ऐसे corn's के अंदर जो हलके से दर्द करते हों, दबाने से यानि चलने स्फिरने से उन पर प्रेसर पड़ता है तो दर्द मैसूस होता है, ऐसे cases में दी जाती है antimonium crudum 200, अब second top leading medicine में आती है दोस्तों renonculus bulbosis, renonculus bulbosis और antimonium crudum में में difference भी आपको बताऊंगा, renonculus bulbosis के मरीज होते हैं उनके अंदर भी howard होते हैं, होर्णे type के war side होते हैं लेकिं यह जो war side होते हैं, इतने ज़्यादा sensitive होते हैं कि हलका सा टस्क करने से भी pain होता है उनके अंदर, यानि इससे ज़्यादा hard होते हैं आपके रेनन कुलस बल्बोसस के एंटीमोनियों कुरूडम से यानि ये डिफ्रेंस होता है रेनन कुलस बल्बोसस इसके 30 पावर की 5-5 बूंद आदा कप पानी में दिन में 3 बार दी जा सकती है दोस्तों 3 नमर की जो मेडिसिन आती है एस्टीड नाइट्रिकम एस्टीड नाइट्रिकम 30 पावर की 5-5 बूंद आदा कप पानी में दिन में 3 बार दे सकते है ऐसे केसे जहां पर बहुँ ज़्यदा पेंफूल रहते हैं जिनके बिल्कुल ऐसे घौंपने वाला सा दर्द जैसे उसमें से तिखा निकाला जा रहा है ऐसा अगर दर्द महसुस होता है उनके से जहीं में अवर्द करती है एसिड नाइट्रिकम दोस्तों से बार yakopodum के जो केस होते हैं या जो वाडस होते हैं उनके अंदर जलन जैसा दर्द होता है इसकी जो peculiar symptom है कि जो जलन दर्द करते हैं वो जलन जैसा वहाँ पर मैसूस होता है इसके साथ में painful भी होते हैं दर्द ही रहते हैं इसके अलावा जो भी lycopotum के symptoms होते हैं उसके according आप इसको use कर सकते हैं उसके बाब जो medicine आती है वो दोस्तों silesia silesia के जो वार्स होते हैं उसका 30 पावर यूज करते हैं पासपास बुंद आदर कर पानी में दिन में 3 बाद सब्सक्राइब करती है silesia दोस्तों यह जो top rating medicines है इनको symptom similarity के बेस्ट पर दिया जाए तो कैसा भी आपका कौन आसानी से ठीक हो सकता है दोस्तों यह वीडियो अगर आपको अच्छा लग हो तो इसको लाइक करें सेट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों बने र